नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? अगर आपको लगता है आपका प्रेमी या आपकी प्रेमिका के बीच संबंध ठीक नहीं चल रहे हैं, दूरियां बढ़ रही है, तो इस खास वीडियो में हम जानेंगे कि प्यार बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए। देखिए, प्रेम का रिश्ता कायम रखना बहुत बड़ी बात होती है। बेहद कम ऐसे जोड़े होते हैं जिनमें शादी के बाद भी प्रेम रहता है, वरना ज्यादातर के लिए आ, साथ रहना मजबूरी सा बन जाता है। उन्हें दो पल भी अपने पार्टनर के साथ समय बिताना पसंद नहीं होता। लेकिन कहीं रिश्ता पूरी तरह से टूट ना जाए, वो किसी तरह से उस रिश्ते को निभाते रहते हैं। तो चाहे शादी हो चुकी हो आपकी या फिर आप सिंगल हो, किसी को भी अपना हमसफर या दोस्त बनाना चाहते हैं तो आप दोनों के बीच प्रेम होना बेहद जरूरी है। और देखिए, इंसान कई बार प्यार का इजहार करने की कोशिशें भी कई बार करता है, जैसे अपने प्रेमी के लिए गिफ्ट लेकर आना, उसे डिनर और शॉपिंग के लिए लेकर जाना। लेकिन ये सब चीजों के लिए आपको बाद में लगता है कि ये करने के बाद भी आपके बीच प्रेम नहीं पनप रहा है, जो कि एक आम समस्या है। तो हम आपको एक ऐसा फॉर्मूला बताने जा रहे हैं जिससे आपका प्रेम और लोगों के लिए भी मिसाल बन सकता है। यदि आपको लगता है कि हम आपको कहेंगे कि प्यार बढ़ाने के लिए अपनी प्रेमिका को खुश करें और उसे वस्तु उपहार में दें और अपना सारा समय उसकी यादों में या उसके साथ बिताएं, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि प्यार बहुत ऊंची चीज है, वो हर किसी के नसीब में नहीं होती। याद रखें, आप पैसे से भी किसी इंसान को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं, पर प्यार नहीं करवा सकते। वो आपकी तरफ आ सकता है क्योंकि आप स्मार्ट हैं, पैसे भी आपके पास खूब हैं, आप अमीर हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आप भी जानते हैं कि उसका मेरे पास आने का इरादा कुछ और है। तो बहरहाल पैसा, खुशी इत्यादि से परे चलिए। प्यार बढ़ाने के लिए आप गुरु माता जी का भी तरीका अपना सकते हैं। एक ग्लास पानी पर ग्यारह बार चामुंडाए विच्छय बोलकर फूंक मारे और उस पानी को पी लें। इससे आपका प्यार बढ़ेगा और आपका पार्टनर आपके नजदीक आएगा। और अगर आप ये उपाय नहीं कर सकते हैं तो आप गुरु माता जी को भी कॉल कर सकते हैं, उनसे संपर्क कर सकते हैं। गुरु माता जी से संपर्क करने के लिए nine five two double one zero eight four zero five पर आप संपर्क करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हमें दीजिए इजाजत। जय माता दी।